दोस्तो आज हम explain करने वाले हैं हाली में एक matter mystery movie जिसका नाम है silence 2 जो कि आपको जरूर प्रसंद आएगी इसलिए वीडियो को भी like कर दीजिए हम चलिए कहानी शुरू करते हैं तो movie की शिरुवात में हमें एक लड़की को दिखाते हैं जो कि अपने boyfriend के साथ quality time spend करके अपने घ जोता है जहां में से पिए वीनाश को देखते हैं जो कि अपनी गाड़ी से कई जा रहे होते हैं तब उनको रास्ते में एक आदमे देखता है जो कि एक लड़की के साथ जबरदस्ती कर रहा था तब अवीनाश उस आदमी को मार कर अच्छ से सबक सिखाता है ताकि एब ऐसा कभी किसी और लड़की के साथ ना करे फिर थोड़ी दिर बाद अविनाश को कमिशनर का कॉल आता है जो कि अविनाश को नाइट हौल बार की शूट आउट के बारे में बदाते हैं जिसमें 8-10 लोग मारे गए तब अविनाश ये केस लोकल पलिस वालों को समालने के अगले सीन में अविनाश अपनी टीम के साथ क्राइम सीन पर पहुंचता है जहां अविनाश की टीम में इंस्पेक्टर अमित, राज और ओफिसर संजना होते हैं वह अविनाश अब क्राइम सीन के अच्छे से इंवेस्टिकिशन करता है जहां वह देखता है कि किलर ने 10 ल कोवी की शिरुवात में देखा था और उसका नाम आजमा होता है अब विनाश अब अपने साथियों को बोलता है कि अगर किलर मिनिस्टर की पिये को मारने आया था तो उसने माँ पर बैठे और लोगों को क्यों मारा और क्राइम सीन पर एक और बात अजीब थी कि मिनिस्टर क के पिये के साथ बैठे लोगों को किलर ने कुरसी पर ही गोली मार दी जबकि आजमा और इर्फान को किलर ने ऐसे मारा कि उनकी बोड़ी जमीन पर पड़ी थी इस सब विनाश को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर क्राइम सीन पर हुआ किया है तब एकदम से संजना विनाश क को बताती है कि गोविन को हुश आ गया है जो कि क्राइम सीन पर बेहुश मिला था अब अविनाश ऑस्पिटल जाकर गोविन से पूश ताच करता है कि क्राइम सीन पर हुआ क्या था तब गोविन बताता है कि बार में सब लोग इंजोई कर रहे थे तब अचानक से एक काली हुड़ी वाला आदमी आया और उसने बड़ी बहरे में इसे सब को गोली मार दी तब गोविंद उस किलर का चाहरा ने देख पाया क्योंकि इसका मूँ ढखा हुआ था जिसके थोड़ी दिर बाद वे डर के मारे बेयोश हो गया अविनाश अब बार की सिल्सटीवी तो उसको पता चलता है कि किलर का स्ली टारगेट मिनिस्टर का पीए नहीं बलकि आजमा थी जो किर्फान नाम के लड़के के साथ बार में आई थी और किलर ने आजमा के मरडर को छुपाने के लिए बाकी लोगों को मारा है ताकि किसी को पता ही न चल पाए कि मरडर किस ने पहले उसके साथ काम किया था जैया आविनाश से एक तारा नाम की लड़की के मर्डर केस की बात करके उस लड़की की फोट आविनाश को बेश देती है क्योंकि उसे इस लड़की के मर्डर में पिछला कोई केस का पैटर्न लग रहा था आविनाश अव विल्टन नाम के लड बारे में पता चलता है जो कि आजमा और इस्फान का दोस्त है और वो शायद उनको काफी सारी जानकारी दे सकता है। अब हम देखते हैं कि अविनाश कमिशनर के पास बैटा है जहां वैं कमिशनर को सारी बात बता कर कहता है कि किलर का स्लिफ डारगेट पीए नहीं बलकि आजमा नाम की लड़की थी और वो कमिशनर को पूरी बात बता देता है जिसके बाद कमिशनर केस को सल्फ करने के लिए अविनाश को दो दिन का समय देते हैं और अविनाश अब पुलिस इस्टीशन में जाकर जिजवान को काफी जानकारी दे सकता था अगले सीन में डॉक्टर अविनाश को फोन पर आजमा की बाडी की डिटिल बताते हैं जिसमें आजमा के चैरे पर एक चोड का निशान था जो कि मडर से दो दिन पहले आया था और किलर ने आजमा को पास उसके दिल में गोली मारी थी तब ये उसके खून की चीटे आज पास उड़कर गिरी ये सब सुनने के बादा मिनाश को ये केस प्यार और बदले का लग रहा था अब हमें एक अड़जुन चोहान नाम के आदमी को देखते हैं जो कि दिखने में स्टाइको टैप का आदमी लग रहा था और वो कोई ट्रामे की रियर्सल कर रहा था उसके बाद हम एक पुरानी बिल्डिंग में रिम जिम नाम की बच्ची को देखते हैं जो कि पिया नाम की लड़की के साथ थी पिया रिम जिम को हिरोईन बनाने के बारे में कह रही थी इस स्थीन को देखकर ऐसा लग रहा था और पड़ोस के आंटी बता दी है कि रिजवान गाउं जा रखा है उसके बाद अविनाश की टीम अब आजमा के रूम पर जा दी है जहां सब कुछ बिक्रा पड़ा था ऐसा लग रहा था कि किलर ने आजमा के रूम में कुछ डूढने की कोशिश करी पार उसे कुछ भी नहीं मिला अविनाश की टीम अब आजमा की रूम की तलाशी लेती है जा उनको आजमा की अलमारी में काफी महंगी महंगी ट्रैस और गिफ्ट मिलते हैं जब कि आजमा इतनी अमीर नहीं थी जिससे अविनाश की टीम समझ जाती है कि आजमा एक कॉल गर्ड का काम करती थी तब ही उसके पास इतने महंगे महंगे समान थे अविनाश को अब आजमा के रूम से एक डॉक्टर की पड़ची मिलती है जिसके बाद इस डॉक्टर के पास आजमा के बारे में पता लगाने चले जाता है अब डॉक्टर अविनाश को बताते हैं कि आजमा दो दिन बहले उससे इलाज कराने के लिए आई थी क्योंकि उसके चैरे पर चोट लगी थी फिर अविनाश डॉक्टर से आजमा की फैमली की बारे में पूछता है तब डॉक्टर बोलता है कि आजमा की फैमली में सिर्फ एक मा है जिसे आजमा का ये काम पसंद नहीं था इसलिए वे अपने गाउं चली गई अविनाश की टीम अब आजमा की मा के पास जाकर उनको बताती है कि उनकी बेटी मर चुकी है जिसको सुनकर आजमा की मा रोने लगती है पुलिस कब आजमा की मा के घर में एक कॉरियर मिलता है जो कि आजमा ने भेजा था और उसमें एक pen drive थी, जैसे ही अविनाश उस pen drive को चेक करता है तो उसमें एक लड़की की मरीवी फोटो मिलती है जिसे देख कर अविनाश को याद आता है कि उसने उस लड़की की फोटो कहीं देखी है फिर अविनाश अपना phone चेक करता है तो सेम ऐसे ही मर्डर की फोटो जयाने अविनाश को बेजी थी मतलब कि आजमा को इस मर्डर के बारे में पहले पता चल गया था तो शायद इसलिए कि लड़ने आजमा को मार दिया अब अगले सीन में हम देखते हैं कि पिया रिमजिन के पास दो लड़कों को ले आती है जिनको भी उसने हिरोईन बनाने को कहा था मतलब कि पिया कुछ तो बड़ा प्लैन कर रही है अब हमें पता चलता है कि आजमा एक कॉल गल थी और एक लाइंट ने उसके मुँपर मुक्का मारा जिसके बदले उसको 10,000 रुपे एक्टरा मिले थी जब रिजवान ने उससे चोड़ का कारण पूछा तो आजमा ने कहा कि उसके दंदे में ऐसा सब कुछ होता रहता है जिसके बाद रिजवान ने डॉक्टर से उसका इलाज करवाया फिर वह चार तारिक को नमाज पढ़कर अपने गाउं चला गया या अविनाश को रिजवान पर शक होता है कि वह उससे कुछ छुपा रहा है तब अविनाश रिजवान से ट्रेन की टिकट मांगता है जिससे वह अपने गाउं गया था और रिजवान उससे टिकट दिखा देता है हाला कि अविनाश को अभी भी रिजवान पर शक था अविनाश अब जया से आजमा और तारा के मडर केस के बारे में बात करता है तब अविनाश को पता चलता है कि जिस आदमी ने तारा को मारा उसने उसकी लाश की फोटो आजमा के किलर के लैपटॉप में बेजी थी जो कि आजमा को मिल गई जिसके कारण आजमा मारी गई ताकि ये बात किसी को पता ना चल पाए मतलब कि ये दोनों केस एक दूसरे से रिलेटेड हैं और इन सब के पीछे कोई एक ही आदमी है इधर गौरव अरजुन से बात करता है कि उन्हें एक बहुत बड़ी डील मिली है जिसके होते ही उन्हें बहुत सारे पैसे मिल जाएंगे याद जाया अब तारा के बारे में इन्वेस्टिकेशन करके अविनास की टीम को बताती है कि उसके घर में महंगे महंगे कपड़े और गिफ्ट मिले हैं जबकि उसका रूम नॉर्मल था मतलब कि तार और आजमा दोने कॉल गल थी और किसी एक ही और्गनाजेशन के लिए काम करती थी अविनास की टीम को अब आजमा की कॉल रिकॉर्ड से अमिशा नाम की लड़की के बारे में पता चलता है जो कि शायद उसकी दोस्त थी साथ यह उन्हें किसी राजीव नाम के आजमी के बारे में भी पता चलता है जो कि आजमा का क्लाइंट हो सकता था इसी सीन में अविनास की टीम को एक और बात पता चलती है कि आजमा को उसके क्लाइंट के बारे में एक कोड मैसिज से पता चलता है कि उसको कहां और कितने बज़े जाना है जिसे अविनास की टीम के फटाफट investigation के लिए चली जाती है फिर जब अविनाश मेसिज वाले address पर जाता है तो महाँ पर ताला लगा था इसके बाद अविनाश राजीव के पास जाकर उससे आजमा के बार में पूछता है जो कि शायद आजमा के क्लाइंड में से एक था तब राजीव बोलता है कि उसको आजमा के बार में कुछ भी नहीं पता लेकिन उविनाश को पता था कि राजीव उससे कुछ छुपा रहा है इसलिए वो राजीव को अपने साथ जेल ले जाने लगता है तब जेल के डर से राजीव बताता है कि उसको आजमा एक होटल में मिली थी जहां उसकी आजमा से बात हुई तब उसे पता चला कि वह एक कॉल गर्ल है जिसके बाद आजमा ने उसको अपने नमबर दे दिया और वह उसे डारेक्ट मैसेज करके अपने पास बुलाता था उसे आजमा के कोई अजनसी के बारे में नहीं पता आप पुलिस स्टेशन में संजना विनाश को बताती है कि उसको आजमा के कोल रिकॉर्ड से पता चला कि जिस नमबर से उसको क्लैंट के मैसेज आते थे वह हर बार चेंज होते थे जब संजना ने सर्विस प्रोवाइडर से बात करी तो उने ये पता चला कि ये सारे नमबर किसी पूनम शर्मा नाम की औरत की आईडी पर रिजिस्टर्ड है फिर थोड़ी दिर बाद अविनाश अब अमीशा से मिलता है जो कि आजमा की दोस्त थी अमीशा बताती है कि उसको किसी के बारे में कुछ भी नहीं पता बस उनको एक कोड मैसी जाता है जिससे उन्हें पता चलता है कि उन्हें कहां और कब जाना है फिर अविनाश अमीशा थे पूछता है कि तुम इस दंदे में कैसे आई तब अमीशा बताती है कि कुछ लोग उसके घर आए थे जिनने उसकी फैमली को बोला कि वे उसे हिरोईन बनाएंगे जिसके बाद वे लोग उसकी फैमली को पैसे दे कर उसे ले गए और ओडिशन के नाम पर अमीशा को इस क्लैंड के पास बेज़ दिया जिसने उसके साथ दुस्करम किया और ऐसे करके वे इस दंदे में फसकर रह गई है अविनाश अब अमीशा से पूछता है कि आजमा ने उसके क्लैंड के लैप्टॉप में कुछ देखा जिसके बाद उसने अमीशा को मिलने के लिए कहा मजलब कि उसके मरने की वज़ा वही चीज है यह सुनते ही अमीशा ड़ जाती है और फटाफट भाग जाती है क्योंकि उसको अपनी जान का ड़ लग रहा था फिर इधर इंस्पेक्टर राज और अमीद पूनम के घर जाते है तब वे देखते कि पूनम तो एक बुड़ी औरत है जिसकी आईडी का यूज सिम कार निकालने के लिए किया गया है बाकी पूनम को कुछ भी नहीं पता अगले सीन में अविनाश अमीशा के घर जाता है जहां वे देखता है कि उसको किसी ने मार डाला है जबकि उसने उसके घर के बार दो पुलिस वाले लगाए थे फिर डॉक्टर अमीशा की लाश को एक्जामिन करके बताते हैं कि किसी ने अमीशा का मडर किया है और उसके हाथ में चाकू से कड मारा है ताकि ये सब सुसाइड लगे और जो सुसाइड नोट अमीशा के घर में मिला है वे शायद किलर नहीं लिखा है ये सब होने के बाद अविनाश का दिमाग खराब हो जाता है और उसको लगता है कि अमीशा की मरने की वज़ा वही है इसलिए वे अपने टीम को जिल्डी इस केस को सॉल्फ करने को बोलता है ताकि आगे आप किसी की जान ना जाए आप पुलिस स्टेशन में संजना अमीशा की डायरी पढ़ती है जिसमें उसने 11 से 15 तारीक तक जैपूर जाने का प्लैन किया था और डायरी में छोड़े छोड़े अक्षिरों में लिखा था कि और भी लाशे बिखरेंगी यह सब लिखकर अमीशा ने अविनाश को इशारा किया था कि इस धंदे में और भी लड़किया फस रखी है अविनाश अब अपने साथियों को कहकर 11 तारीक की मुंबई से जैपूर जाने वाले पैसेंजर की डिटेल निकालने को बोलता है जिसमें 15 से लेकर 20 साल की लड़कियां अकिले ट्रैवल करने वाली है थोड़ी दिर बाद अमीशा की दादी अब पुलिस स्टीशन में आती है जहाविनाश उन पर चिला कर गयता है कि आपने अपनी पोती को किस दलडल में फसा दिया था तब अमीशा की दादी बोलती है कि ये सब अमीशा की माबाप ने कुछ पैसो के लालच में किया और उन्हें कुछ भी नहीं पता इसके बाद अविनाश की टीम अब मुंबई से जैपूर जाने वाले पैसेंजर की लिष्ट निकाल लेती है जिसमें 15 से 18 साल के बीच साथ लड़ गया थी जो कि अकेले ही ट्रैवल कर रही थी अविनाश अब समझ गया था कि ये केस चायल ट्रैफिकिंगा भी है जिसमें लड़कियों को प्रफ्टिट्यूट के गलत काम में डाल दिया जाता है इसके बाद अविनाश अपनी टीम को उन सब लड़कियों के नंबर पर कॉल करने को कहता है जो कि उन्हें एरलाइन वालों ने दिये थे जिससे शायद उन्हें लड़कियों के बारे में कुछ पता चल पाए फिर अविनाश जैया को कॉल करके सब बताता है और जैपूर के एरपोर्ट में लड़कों को ढूडने को बोलता है ताकि वे लड़कियों के साथ गलत काम होने से बचा पाए अगले सीन में हम जैपूर के एक विला में कुछ लड़कों को देखते हैं जो कि मिनिस्टर के बेटे सनी की बैचलर पाड़ी मनाने आये थे इधर जैया आप जैपूर के एरपोर्ट में लड़कों को ढूडने की कोशिश कर दी है पर उसे कोई भी नहीं मिलता लेकिन हम देखते हैं कि जैया के पीछे से एक गाड़ी जा रही है जिसमें कनी का नाम की औरत कुछ लड़कों को अपने साथ ले जा रही है इधर आविनाश आप कमिशनर को सब बता देता है और कहता है कि मॉंबई से जैपूर कुछ लड़कों को ले जाये जा रहा है और उनके साथ कुछ तो गलत हो सकता है तो उन्हें जल्दी जैपूर जाकर उन्हें पकड़ना होगा जिसके बाद आविनाश अपनी टीम के साथ जैपूर गले निकल जाता है या अनिका अब उन साथ लड़कों को अपने साथ होटल में खाना किलाती है तब रिमजिम चुपके से वाक्ष्रूम जाकर अपने घर कॉल करती है क्योंकि उसके पास फोन था पर उसका फोन नहीं लगता तब ही एकदम से अमित एरलाइन में दिये नंबर से रिमजिम को कॉल लगा कर उसके बारे में पूछता है तब रिमजिम बोल दे कि वैज जैपूर में छे लड़कियों के साथ आई है तब ही अनिका की आवाज आती है और रिमजिम फोन को काट कर बातरों में चली जाती है हाला कि थोड़ी दिर में अनिका रिमजिम का फोन चीन लेती है क्योंकि उसको उसके फोन के बारे में पता चल गया था अमितब अविनाश को कॉल करके रिमजिम का नमबर देखकर उसकी लोकेशन के बारे में बता देता है इधर विला में हमें सनी के दोस्तों की बातों से पता चलता है कि आज सनी की तरफ से उनकी कमरे में एक एक लड़की आएगी जो कि वही लड़किया थी जिनने बचाने के लिए विनाश जैपूर पहुँच गया था रात कॉबनी का सभी लड़कियों को ओडिशन का जासा देखकर विला के एक रूम में भेश देती है ताके वह अपने क्लाइन को लड़की दे सके या विनाश की टीम भी अब रिमजिम की नंबर की लश्ट लोकेशन से पता करके होटल में जाते हैं जहां से उन्हें पास के एक विला के बारे में पता चलता है इधर सनी के दोस्त लड़कियों के रूम में जाकर उनके साथ जबरदस्ती करने लगते हैं तब ही एकदम से विनाश अपनी पूरी टीम के साथ आकर विला में छापा मारता है और सारी लड़कियों को बचा लेता है उसी समय मा मिनिस्टर का बेटा सनी अब एक लड़की की सर पर बंदुक लगा कर आता है पार विनाश सनी की बंदुक छीन कर उसे खुब मारता है इधर जया और संज कि उसने किसी का मडर नहीं किया वह बस अरजुन चोहन नाम के आदमी के लिए काम करता है जिससे उसको पैसे मिलते हैं पोलिस सब अरजुन का पोश्टर बनवा कर आसपस बढ़वा देती है ताकि उनको अरजुन के बारे में पता चल पाए या जया अब अविनाश को बता हो गया था हलाकि वे आदमी यहां से बचकर भाग गया ये सुनकर अविनाश को बहुत गुस्सा आता है और वो गौरफ को माने लगता है अविनाश अब समझ गया था कि ये सब हीमन ट्रैफिकिंग का धंदा अरजुन चोहन कर रहा है जिसको वह किसी भी हाल में पकड़ कर रहेगा फिर अविनाश अब अपनी टीम के साथ सारी लड़कों को बचा कर मुंबई वापस ले आता है और कमिशनर अब अविनाश के काम से खुश थे पर अविनाश अभी भी खुश नहीं था क्योंकि उसका भी में किलर को पकड़ना था जिसने सब कुछ किया है फिर पकड़ कर चार तारी को ट्रेन पकड़ी जबकि नमाज तो अगले दिन थी और उसने पांच तारी को ट्रेन पकड़ी थी पुलिस अब रिजवान के घर जाकर उसे पकड़ लेती है फिर अविनाश रिजवान को खुम मारता है तब रिजवान सच बताता है कि तीन तारी को जब वे आजमा के साथ था तब उसने बताया कि उसने अपने क्लाइन के लैपटाप में कुछ ऐसा देखा जिससे वे इन सब धंदे से बाहर निकल सकती है फिर चार तारीकों जब रिजवान अपने गाउं जाने लगा तो उसको अरजुन का फोन आया और उसने उसको ब्लैक मेल करने वाली एक लड़की को धंकाने को कहा जिसके बाद रिजवान अपनी ट्रेन छोड़ कर उस लड़की को धमकाने के लिए एक बार में गया जहां उसने देखा कि महा तो आजमा है मतलब कि अरजुन ने आजमा को धमकाने को का था रिजवान अब आजमा और इजफान से बात कर रहा था तब एक काली हुडी वाला आदमी आया जिसने महा पर सबको मार दिया और रिजवान को अपने साथ ले गया जिसके बाद रिजवान उस आदमी से बचकर भाग गया और अगले दिन वह अपने काउँ चला गया अविनाश अप समझ गया था कि किलर ने ये सब रिजवान को फसाने के लिए किया है और जब आजमा को तारा के मडर की बात पता चली तो उसने अमीशा को बताया ताकि वह दोनों इस दंदे से बचकर निकल सकें जिसकारण वह दोनों ही मारी गई अविनाश को यहां एक और बात पता चलती है कि जिस आदमी से आजमा मिला करती थी वह शायद अरजुनी था जो कि शायद आजमा से प्यार करने लगा था इसलों उसने आजमा को तब नहीं मारा जब उसको तारा के लाश की फोडो दिखी थी अविनाश के दिमाग में काफी सारे सवाल चल रहे थे जिसके जवाब उसके पास नहीं थे और संजना अविनाश को बताती है कि अब तक जितने भी लोगों से उन्होंने पूश्टाच करी है किसी ने भी अरजुन को देखा नहीं है और रिजवान ही अरजुन का खास आदमी है जो कि उसका सारा दंद समालता है साथी शौफ की बात तो यह है कि सारी कॉल गर्ड अरजुन को 1,20,000 रुपे हर मेने बेचती है जो कि रिजवान अरजुन को देता था अविनाश अब रिजवान को जाकर दोबारा मारता है क्योंकि वे उसको पूरी बात नहीं बता रहा था तब रिजवान बोलता है कि वे अर मेने 30 कॉल गर्ड से 1,20,000 रुपे कलेक्ट करके अरजुन को देता है पर उसने अरजुन को देखा नहीं क्योंकि वे पैसे आर्टिफेक्ट कंपनी के अकाउंट में डालता है अविनाश की टीम अब आर्टिफेक्ट कंपनी के एड्रिस को निकाल कर मापड जाती है जहां वे देखते हैं कि वहां राजीव बैटा है कि अर्जुन चोहान तो उसका साला है जिसके बाद अविनास अर्जुन को जाकर पकड़ लेता है पर अर्जुन को इन सम मर्डर और एस्कोर्ट के धंदे की बारे में कुछ भी पता नहीं था और वे बस पागलों की तरह हरकते कर रहा था लेकिन अविनास की टीम को अब अर्जुन के रूम से सारे अविडेंस मिल जाते हैं जिससे वे kmal girl के सारे दंदे चला रहा था पर यह अविनास यह समझ गया था कि ये वे अर्जुन नहीं है जिसको वे ढूंड रहे हैं कोई बड़ी चलागे से अर्जुन को फसा रहा है ताकि वे बच सके क्योंकि अर्जुन के मिलते हैं उनको सारे अवडेंस बड़ी असानी से मिल गए जिसको वे कितने टाइम से ढूंट रहे थे और वैसे भी अर्जुन पागल था जिसके बसके सारा काम करना नहीं था अवडेंस की टीम फिर भी अर्जुन को पकड़ कर ले जाती है क्योंकि उनको कमिशनर को कुछ तो दिखाना था अब जैसे अविनाश जाने लगता है तब राजीब की बीवी का पर्स गिर जाता है जिसको उठाने में अविनाश उनकी मदद करता है फिर पुलिस स्टीशन में जाकर अविनाश काफी सोचता है कि इन सब केस के पीछे कौन है जो कि उनकी आँखों से छुप रहा है तब उसको छोटू की माचिस से सिग्रेट जलाते ही कुछ याद आता है जिसके थोड़ी दिर बाद अविनाश राजीब की बीवी आरती से बात करने जाता है तब वे आरती से पूछता है कि वे 11 से 14 तारीक के बीच कहा थी आरती बोलती है कि वे बैंग लोड छुटी मनाने गई थी तब अविनाश बोलता है कि वे जूट बोल रही है क्योंकि उसकी कार तो मुंबई दिली के हाईवे के तरफ देखी गई जहां दिली में उसने कार रेंड पर जैपूर जाने के लिए ली थी जिसका जवाब देते हुए आरती बोलती है कि वे जैपूर गई थी तो क्या हुआ फिर संजना आरती की मेडिकल रिपोर्ट दिखा दी है जिसके हसाब से उसके पापा ने उसकी हॉर्मोन सरजरी करवाई थी तब आरती बोलती है कि हाँ करवाई थी क्योंकि वे एक लेस्बियन है आरती अब अर्विंद को उसकी स्टोरी बताती है कि उसके पापा को उसका लेस्बियन होना बिल्कुल भी पसंद नहीं था जिसके बाद उने एक दिन उनके बेटे की बारे में पता चला जो कि उनकी मिश्ट्रिस से हुआ था ये जानकर वो काफी खुश हुए और उन्हें अपना सब कुछ उसी बेटे के नाम कर दिया जिसका नाम था अर्जुन और आर्ती की शादी राजीफ से जबरदस्ती उन्हो कर कहता है कि तुम ही भेश बदल कर नकली अर्जुन चोहान बनी ताकि तुम अपने सोतेले भाई अर्जुन को फसा सको जिसके बाद तुम्हें अपने पापा की सारी प्रोपर्टी और पैसा मिल जाए अविनाशब क्यादा की आजमा तुमारे लिए काम करते थी जब तु अमिशा को मारने गई तो तुम्हारी उससे जड़ाप हो गई जिसका रण तुम्हारा एक बाल अमिशा के नाकौन में अटक गया इसी की वज़ा सो उन्हें आर्टी का DNA सेंपल मिल गया जिससे थाबित होता है कि आर्जुन की वैस को चेक किया जो कि एक वैस एप की मदद स अवाज को बदला गया था और उस अवाज को फिल्टर करते हैं उन्हें आर्टी जैसी अवाज मिल गई यहां तक कि अमिशा के सुसाइड नोट की राइडिंग भी आर्टी की राइडिंग से मैच करती है अविनाश अब आर्टी से बोलता है कि तुमने ये सब क्यों किया और बार में उन सब लोगों को क्यों मारा तब आर्टी बोलते कि बार के सारे आदमी मेरे रास्ते में आये थे इसलिए मैंने सब को मार दिया क्योंकि मैं जरासा भी रिस्क लेना नहीं चाहती थी फिर अविनाश लड़कों की ट्रैफिकिंग के बारे में पूछता है तब आर्टी बचकर वहां से भागती है और टैरिस से कूद कर अपनी जान दे रेती है क्योंकि उसको पता था कि वह आप बचने ही पाएगी जिसके बाद ये केस यहीं पर खतम होता है फिर पुलिस स्टीशन में अब संजना अविनाश से पूछती है क्या आपको कैसे बदा चल आर्टी न सब के पीचे है तब अविनाश बोलता है कि उसने आर्टी के बैग में मैचिश्टिक का बॉक्स देखा था जो कि सेम उसने जैपुर में देखा था जिस उसको आर्टी पर शक हुआ और जब उसने इंवेस्टिकीशन की तो भही कातल निकली अब अब अविनाश